नितिवच्चन अध्याय दस सुलेमान की नितिवच्चन बुद्धिमान पुत्र से पीता आनंदित होता है परन्तु मुर्क पुत्र के कारण माता उदास रहती है दुष्टों के रखे हुए धन से लाब नहीं होता परन्तु धर्म के कारण मृत्यू से बचा होता है धर्मी को यहवा भूको मरने नहीं देता परन्तु दोष्टों के अभिलाशा वह पूरी होने नहीं देता जो काम में डिलाई करता है वह निर्धन हो जाता है परन्तु कामकाजु लोग अपने हाथों के द्वारा धनी होते हैं जो बेटा दुपकाल में बटोरता है वह बुद्धी से काम करने वाले है परन्तु जो बेटा कटनी के समय भारी नीन में पड़ा रहता है वह लज्जा का कारण होता है धर्मी पर बहुत से आशिर्वाद होते है परन्तु उपद्रव दुष्टों का मुह चा लेता है धर्मी को स्मरन करके लोग आशिर्वाद देते है परन्तु दुष्टों का नाम मिट जाता है जो बुद्धिमान है वह आग्यों को स्विकार करता है परंतु जो बक्वादी और मूढ है वह पचार खाता है, जो खराई से चलता है वह नीर चलता है, परंतु जो टेड़ी चार चलता है उसकी चाल प्रगट हो जाती है, जो नैन से सेन करता है उससे औरों को दुख मिलता है, और जो बक्वादी और मूढ है वह पचार खाता है, धर्मी का मुह तो जीवन का सोता है, परंतु उपद्रव दुष्टों का मुह च्छा लेता है, बैर से तो जगड़े उत्पन्न होते हैं, परंतु प्रेम से सब अपराध ढप जाते हैं, समझ वालों के वचनों में बुध्धी पाई जाती है, परंतु निर्बुध्धी की प का दुठ नगर है, परंतु कंगाल लोग निर्दन होने की कारण विनाश होते हैं, धर्मी का परिष्ट्रम जीवन के लिए होता है, परंतु दुष्टों के लाव से पाप होता है, जो शिक्षा पर चलता, वह अवरों के लिए जीवन का मार गए, परंतु जो डाट से मुह दोरों को भटका देता है, जो बैर को छिपा रखता है, वह जुट बोलता है, और जो अपवात फैलाता है, वह मुर्ख है, जहां बहुत बाते होती है, वह अपराद भी होते है, परन्तु जो अपने मुह को बंद रखता, वह बुद्धी से काम करता है, धर्मी के वचन तो उ पिर बुद्धी होने के कारण मर जाते हैं, धन यहवा की आशिशी से मिलता है, मुर्ख को तो महापाप करना हसी की बात जान पड़ती है, परंतु समझवाले पुरुष में बुद्धी रहती है, दुष्ट जन जिस विपति से डरता है, वह उस पर आप पड़ती है, और धर् को सिरका और आख को धुआ, वैसे आलसी उनको लगता है, जो उसको कही बेजते हैं, यहवा के भह मानने से आयू बढ़ती है, परंतु दुष्टों का जीवन थोड़ ही दिनों का होता है, धर्मियों को आशा रटने में आनंद मिलता है, परंतु दुष्टों की आशा तू इल्ड़ रहेगा, परंतु दुष्ट पुत्वीपर बसने नव पाएगा, धर्मिके मुह से बुद्धि टपकती है, पर उल्ठ फेरे की बाęt केहने वालों की जीव गाटी जाती है, धर्मियों को आशा परंतु दुष्टों की बात समझ कर बोलता है, परंतु दुष्टों के मुह से उलट फेर की बाते निकलती है